हालो एपरिवन मैं ब्यूटी ब्लास चानल से हूँ और मैं आप लोगों के साथ आज एक ने प्रोडेक्ट कर रिव्यू करने जारी हूँ यह जो प्रोडेक्ट है पॉंड्स वाइटामीन मिसेलर वाटर डिटॉक्स चारकोल क्लिनिकली प्रिवेंट मेकप रिमूवर आज मैं आप लोगों के साथ इस प्रोडेक्ट कर रिव्यू करूंगे पॉंड्स की जो यह प्रोडेक्ट है तीन प्रोडेक्ट इसमें तीन मिसेलर वाटर लांच हुआ है मैंने यह डिटॉक्स चारकोल वाला भी यूज़ करके दिखा रही हूँ और इसका एक रोज वाटर प्योर रोज प्लस दूसरा अलवर एक्सेक्ट वाला भी इसमें अबलेबल है आप अपने स्कीन टोन के हिसाब से स्कीन के हिसाब से आप इसे चूज़ करके यूज़ कर सकते हैं और यह दो साइज में अबलेबल है यह मैंने जिसे पर्चेस किया है यह 125 रुपीस का है और यह 99% आई मेकप को भी रिमूब करता है और स्कीन टाइप से यूज़ कर सकते हैं और लड़ियों को मेकप करना बहुत पसंद होता है और लड़ियां मेकप करती भी है हम जितने अच्छे से मेकप करते हैं हमें उतने अच्छे से ही हमारा फेस से मेकप रिमूब करना भी बह बहुत अच्छा होता है दन उसके बाद आप कोई सार भी फेस वाश यूज़ कर सकते हैं तो मैं इसे अपलाई करके दिखाती अपने फेस पे कि ये मेक अप को रिमूब करता है कि नहीं करता है और ये एक प्लास्टिक के बॉटल में है तो ट्रेवल फ्रेंडली भी है और अगर ये आपके हाथ से गेता है तो ये टूटे का भी नहीं और इसकी शेल्फ लाइब जो है ये टू यर थ्री यर की है और 125 रूपीज है तो मेरी खाल से बहुत अच्छा वज़र फ्रेंडली है हर कोई इससे अफ़र्ट कर सकता है और ये दावा करता है कि आई मेकप को भी रिमूव करेगा आप कहीं ट्रेवल करते हैं तो आप अपने हैंड बैग भी बहुत इजिली इससे कैरी कर सकते हैं मैं इससे अब अपना मेकप रिमूव करूँगे मैं अपना पूरा मेकप रिमूव कर दिया और आप देख सकते हैं मैंने एक बार ही प्रोडेक्ट इसमें यूज किया था और ये बहुत अच्छे से आपके फेस को मेकप को रिमूव करेगा और मेरी आखों में थोड़ा सा काजल है क्योंकि कोल काजल इतना इजीली नहीं निकलता है बाकि इसने मेरे आई लाइनर को लिप्स्टिक को और मैंने सिसी क्रीम यूज किया था अतना हैवी मेकप नहीं था पर फिर भी इसने बहुत अच्छे से मेरे पूरी मेकप को रिमूव कर दिया और आखों में कोई इर्यटेशन नहीं हुँआ मैंने आखों का आई मेकप भी रिमूव किया है इससे मुझे आखों में कोई इर्यटेशन फिल नहीं हुआ जो मुझे काफी अच्छा लगा क्योंकि बहुत सारे मिसेलर वाटर यूज करने के बाद आखों में थोड़ा सा जलन फील होता है पर इससे मुझे ऐसा कुछ भी फील नहीं हुआ तो मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल न भूलें थैंक यू